नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों देख सकते हैं कि मेरे हाथ में है पैनासोनिक का फ़ोन। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि पैनासोनिक के मोबाइल में कॉल फॉरवर्डिंग कैसे करते हैं। तो कॉल फॉरवर्डिंग के लिए आपको क्या करना होगा कि आपको जाना होगा यहाँ पे डायल पैड पे, और डायल पैड पे जाने के बाद थ्री डॉट दिख रहा होगा, आपको इस पे चले जाना है। इसके बाद आपको सेटिंग पे चले जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पे कॉलिंग अकाउंट दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे I N D Jio करके आ रखा होगा, और अगर आपने दो सिम डाल रखी होगी तो आपके पास दो ऑप्शन आ रहे होंगे। तो यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो कॉल फॉरवर्डिंग पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे कॉल सेटिंग एरर, तो आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना है। ओके, यस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे ऑडियो कॉल फॉरवर्ड पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑलवेज फॉरवर्ड का एक ऑप्शन आ रहा है, एक आ रहा है when busy का, दूसरा आ रहा है when unanswered का, और चौथा आ रहा है यहाँ पे when unreachable का। तो देखिए आपको जिस जिस भी कंडीशन को यहाँ पे सेलेक्ट करना है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे ऑलवेज फॉरवर्ड को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, अब यहाँ पे आपको नंबर डालना होगा जिस नंबर का आपको कॉल फॉरवर्ड करनी है। तो मैं यहाँ पे नंबर डाल देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे टर्न ऑन कर दूँगा। ओके, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। तो इस तरह से आप कॉल फॉरवर्डिंग कर सकते हो। अगर आपको रिमूव करना है किसी भी कॉल फॉरवर्डिंग को या चेक करना है तो इसके लिए भी आपको वही चीज़ करना होगा, सेटिंग पे जाना होगा, आपको जाना होगा कॉलिंग अकाउंट्स पे, और इसके बाद आपको उस सिम पे जाना होगा जिस सिम के साथ आपको कॉल फॉरवर्डिंग डीएक्टिवेट करनी है या डिजेबल करनी है। इस पे चला जाऊंगा। इसके बाद यहाँ पे कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन आ जाएगा। इसके बाद आपको यस पे चले जाना है, और यस पे जाने के बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगा ऑडियो कॉल का ऑप्शन। तो ऑडियो कॉल पे आपको चले जाना है, थोड़ा सा वेट करना है। थोड़ा सा वेट करोगे तो ये खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन आ रहा होगा, इस पे चले जाना है और यहाँ पे आपको टर्न ऑफ कर देना है। ठीक है, तो टर्न ऑफ करने के साथ ही आपकी कॉल फॉरवर्डिंग जो होगी यहाँ से रिमूव हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।